तो hello friends, welcome to tour guide. तो फ्रेंड्स कैसे हो सब लोग? उम्मीद करता हूँ अच्छे हो और अच्छे रहो। तो दोस्तों आज tarapith mandir भ्रमण के बारे में, tarapith mandir दर्शन के बारे में जो सारे इंपॉर्टेंट टिप्स है, जो सारे प्रोसेस है, कैसे आप जा सकते हो, कैसे आप पूजा दे सकते हो, क्या-क्या करना होता है, कहाँ खाना खाना सही है, कैसे आप खाना खा सकते हो, कहाँ होटल ले सकते हो, ये सब कुछ डिटेल्स में इस वीडियो में बात करूंगा। तो वीडियो के एंड तक देखना एंड जो जो भाई नए हो मेरे चैनल में वो सब्सक्राइब करके नोटिफिकेशन बेल को ऑन कर दो, क्योंकि ऐसे इन्फॉर्मेटिव वीडियो आपको इसी चैनल में मिलेगा। और है दोस्तों वीडियो को जरूर एक लाइक कर दो, क्योंकि आखिर में आप तो लाइक कर ही दोगे, तो अभी से कर दो। तो ज़्यादा देर ना करते हुए वीडियो को स्टार्ट करता हूँ। देखिए दोस्तों, tarapith mandir West Bengal की Birbhum डिस्ट्रिक्ट में है। तो यहाँ पे जाने के लिए सबसे नज़दीकी रेल स्टेशन है Rampurhat जंक्शन। अभी Rampurhat जंक्शन आप कैसे आओगे? देखिए कलकत्ता से, कलकत्ता की दो जगह सियालदह एंड हावड़ा, ये दोनों जगह से ही आपको Rampurhat के लिए बहुत सारे ट्रेन मिल जाएगा। तो ज़्यादा टेंशन लेने की कोई ज़रूरत नहीं, आप कोई भी ट्रेन पकड़ के Rampurhat तक आ जाइए। Rampurhat स्टेशन के बाहर, Rampurhat स्टेशन के बाहर ही ऑटो स्टैंड पे, यहाँ पे आप देख सकते हो ये ऑटो स्टैंड है। यहाँ पे, यहाँ पे आपको शेयर में फोर्टी रुपीज़ के अंदर, मतलब एक पर हेड फोर्टी रुपीज़ की चार्ज लेता है यहाँ पे शेयर बेसिस से मंदिर तक छोड़ देगा। आप चाहो तो प्राइवेटली एक टोटो या छोटा जो ऑटो या छोटा कार आप बुक कर सकते हो, यहाँ से ढाई सौ रुपीज़ तक चार्ज होता है प्राइवेट बुक करने के लिए। तो कोई ज़रूरत नहीं है, आप शेयर बेसिस में चले जाना। यहाँ पे फोर्टी रुपीज़ पर हेड चार्ज होता है शेयर बेसिस से। तो बहुत ईजी तरीका, बहुत आसान तरीका, आप 20 से 25 मिनट में आप Rampurhat जंक्शन से tarapith mandir तक पहुंच जाओगे। यहाँ पे मंदिर आने के बाद मंदिर में पूजा तो जरूर देंगे, तो पूजा देने के लिए आपको सुबह सुबह लाइन देना पड़ेगा। मतलब जितना सुबह हो सके आप लाइन दे दीजिए, क्योंकि मंदिर में बहुत लंबा लाइन पड़ता है। यहाँ पे अगर आप लाइन देते हुए देर करते हो ना, मतलब सात बजे, आठ बजे या दस बजे लाइन देते हो, तो आपको पूजा देने के टाइम, मतलब पूजा देने के लिए आपको लगभग दोपहर तक इंतजार करना पड़ेगा लाइन में खड़े होकर। तो इसलिए जितना सुबह हो सके आप लाइन दे दीजिएगा, तो बहुत ज़्यादा भीड़ होता है यहाँ पे। तो अगर आप सुबह सुबह लाइन देते हो, मतलब यहाँ पे मंदिर का गेट ओपन होता है पाँच बजे, आपको लाइन देना पड़ेगा चार बजे से ही, क्योंकि चार बजे से ही बहुत सारे लोग यहाँ पे लाइन दे देता है। तो इसलिए आप अगर चाहो तो इतना सुबह सुबह लाइन देने के लिए आप निकलते हो तो आपको यहाँ पे एक दिन पहले आना पड़ेगा। तो अभी चलो प्लान के माफिक कैसे आप पूजा दे सकते हो उसके बारे में डिटेल्स में बात करता हूँ। देखिए दोस्तों, एक दिन पहले आप यहाँ पे शाम तक आ जाइए। आप या ऑटो या टोटो से या शेयर कैब से यहाँ पे पहुँचने के बाद ये जो tarapith सरणी, मंदिर सरणी जो है ना, यहाँ पे ये मंदिर का गोली है, यहाँ पे आपको इस रोड से ही आपको मंदिर जाना पड़ेगा। तो इसी रोड के अंदर आपको, इसी रोड के अंदर बहुत सारे होटल मिल जाएगा। यहाँ पे आप जब भी शेयर कैब से या टोटो से या कोई भी कार से आप जब उतरते हो ना, तब बहुत सारे एजेंट है, बहुत सारे दलाल हैं जो आपके पास आएगा, भाई मेरे होटल है आ जाओ, यहाँ पे होटल है, वहाँ पे होटल है। बहुत ललचाएगा आप लोगों को, मतलब दिमाग खराब कर देगा, ठीक है। देखिए आप किसी के बात मत सुन के आप सीधा ये जो मंदिर का गली है ना, इस गली में आगे चले जाओ।
मंदिर के जो गली है, इस गली के दोनों साइड में बहुत सारे पूजा का सामग्री का जो दुकान है ना, यहाँ पर फूल फूल मिलता है या पूजा का जो जो आ, सामान है ये सब कुछ मिलता है। इसी दुकान के आसपास देखना बहुत सारे होटल है, अच्छा होटल है। और यहाँ पे जाके कोई भी होटल में जाके आप खुद से होटल बुक कर लीजिए। वो जो लोग आपके पास आते हैं ना, यहाँ पे होटल ले लीजिए, हमारा होटल है, यहाँ पे आ जाइए, वो लोग सब दलाल है, ठीक है, वो लोग कमीशन लेगा, मतलब इसलिए आपका रेट ज़्यादा होगा। आप डायरेक्ट होटल में जाके अगर होटल बुक करना चाहते हो तो बुक करते हो तो आपको बहुत सस्ते में होटल मिल जाएगा। यहाँ पे होटल का रेट बहुत ही सस्ता है, मतलब पाँच सौ रुपीज़, चार सौ, पाँच सौ में अच्छा सा रूम आपको मिल जाएगा। एंड अगर आप एसी रूम चाहते हो तो वो भी छः सौ, सात सौ में अच्छा सा होटल, बहुत क्वालिटी फुल होटल आपको मिल जाएगा। तो इसलिए बहुत कुछ टेंशन लेने की ज़रूरत नहीं, hotel room all time available है, बहुत सारे रूम अवेलेबल आपको मिलेगा। तो तीन होटल आप पहले देख लीजिए, रूम देख लीजिए, उसके बाद बुक करना। तो ये क्या होटल लेने का तरीका। अभी रात को आप जब रुक रहे हो, मतलब यहाँ पे नाइट स्टे कर रहे हो, या पूजा देने के बाद अगले दिन जब दोपहर में लंच करेंगे ना, तब तो आपको खाना पड़ेगा, मतलब लंच एंड डिनर के लिए आपको खाना कहाँ से लेना होगा। देखिए अगर आपका ग्रुप है, मतलब चार पांच मेंबर है, तो आप चाहो तो खुद से वो जो आ, सब्जी है ना वो खरीद के, चिकन सब्जी मटन ये सब कुछ यहाँ पे मिलता है, ये सब कुछ खरीद के आप दुकान में दे के खुद से तैयार कर सकते हो, मतलब तैयार करवा सकते हो। यहाँ पे जो ये जो गली है, मतलब इसी गली में आपको सब कुछ मिलेगा, ठीक है। थोड़ा आगे चले जाओ, मतलब ये जो मंदिर है ना, मंदिर को लेफ्ट साइड छोड़ के मंदिर से और भी थोड़ा आगे चले जाओ, वहाँ पे जाके देखना दोनों साइड में बहुत सारे ऐसे दुकान है, छोटा छोटा दुकान है जहाँ पे आपका खाना तैयार कर देता है। मतलब यहाँ पे छोटा थोड़ा सा फीस लेके आपका जो खाना है ना वो खाना पका के देगा। आप सिर्फ सब्जी उनको दे दीजिए, वो लोग पका के आपको दे देगा। आप सब्जी देने के बाद आपको बोलेगा एक घंटा बाद आ जाओ, खाना आपका रेडी हो रहेगा, आप लेके चले जाना। यहाँ पे बहुत सस्ते में आप खाना पका के खा सकते हो। एंड अगर आप चाहो तो ये झंझट ना करके आप कोई भी रेस्टोरेंट में जाके खाना खाना चाहते हो तो यहाँ पे एक अच्छा सा रेस्टोरेंट है जो ये जहाँ पे आप जो मंदिर का गली है ना वो जहाँ पे स्टार्ट होता है वहाँ पे मेन रोड के पास ही आपको मिलेगा लोकनाथ रेस्टोरेंट, जहाँ पे मैं खाना खाता हूँ। वहाँ पे जाके आप बहुत अच्छे तरीके से खा सकते हो। यहाँ पे बहुत अच्छा खाना मिलता है, मतलब यहाँ से tarapith का सबसे अच्छा खाना अगर कहाँ पे मिलता है तो वो है लोकनाथ। आपको भीड़ भी बहुत मिलेगा एंड वेल डेकोरेटेड है, एसी लॉन्ज है, आप वहाँ पे जाके बैठ के आराम से खाना खा सकते हो एंड रीजनेबल प्राइस है, प्राइस भी ज़्यादा नहीं है। तो ये गया खाना खाने का जगह। आप पूजा देने का बारी, तो नाइट स्टे करने के बाद सुबह सुबह तैयार होके आप मंदिर में चले जाओ पूजा देने के लिए। अभी पूजा देने के लिए आपको लेना पड़ेगा क्या, पूजा का जो सामान है ना, पूजा के लिए फूल माला या सब कुछ, ये सब लेना पड़ेगा। तो ये ये जो गली है यहाँ पे बहुत सारे दुकान है, कोई भी दुकान से आप ले लीजिए। अब दुकान में जाके आपको बोलना है पचास रुपये का डाली सजाओ या सौ रुपीज़ का डाली सजाओ या दो सौ रुपीज़ के डाली सजाओ, मतलब यहाँ पे आपको ऐसे ही बोलना पड़ता है। एंड वो लोग आपके अमाउंट के अंदर जो जो चीज़ आता है वो आपको दे के एक पूजा का जो टोटल थाली है ना, पूजा का थाली, वो सजा के आपको दे देगा। एंड इन सारे दुकानों में आपको मिल जाएगा पुजारी। कोई भी दुकान में जाओ वहाँ पे आपको पुजारी मिल जाएगा। तो आप पूजा का डाली लेके मंदिर में लाइन दे दीजिए। उसके बाद जब आपका आ, मतलब मंदिर में घुसने का टाइम आएगा तब वो पुजारी जो है ना वो आ जाएगा आपके पास एंड आपका जो पूजा का पूरा प्रोसेस है वो कंप्लीट कर देगा। तो मंदिर में जाओ एंड पूजा दो, बहुत अच्छा प्लेस है। अगर आप दोपहर में यहाँ पे खाना खाना चाहते हो तो मंदिर का भोग भी मिलता है, प्रसाद भी मिलता है। आप दोपहर में एक से ढाई बजे तक खाना मिल जाएगा, मतलब मंदिर का प्रसाद मिल जाएगा। यहाँ पे आप देख सक-, देख सकते हो, ऐसे यहाँ पे लाइन दे के बैठना पड़ता है एंड इसके बाद यहाँ पे सर्व होता है दोपहर का खाना। तो आप यहाँ पे भी खाना खा सकते हो, मंदिर का प्रसाद ले सकते हो। तो इसके बाद अगर आप नहीं, नहीं चाहो तो आप वहाँ से निकल जाओ एंड जाके अपना, आप जहाँ पे खाना खाना चाहते हो वहाँ पे जाके, मैंने तो पहले ही बोल दिया प्रोसेस कैसा है, प्रोसेस क्या है खाना खाने के लिए, वहाँ पे जाके आप खाना खा सकते हो। तो यहाँ पे tarapith घूमने के लिए आपको ज़्यादा कुछ बजट नहीं चाहिए और इतना अच्छा प्लेस है। आप एक बार मंदिर में जाओ तो बार-बार आपको जाना पड़ेगा, आपका मन शांत हो जाएगा। एंड एक नेगेटिव चीज़ है यहाँ पे, यहाँ पे बहुत सारा पांडा का रस जलता है, मतलब यहाँ पे इतना पांडा रस जलता है ना, वो देखने के लायक है। आप जब पूजा के लिए लाइन दोगे ना तभी आपको पता चल जाएगा। बहुत सारे लोग आके आपको ललचाएगा जी यहाँ पे, अ, वीआईपी रोड है, यहाँ पे वीआईपी लाइन है, यहाँ पे खड़े हो जाओ, दो सौ रुपये या पाँच सौ रुपये जाएगा, डायरेक्ट मंदिर में, अ, मूर्ति के सामने आपको ले जाएगा। मेरे हिसाब से ये सही नहीं है। आप, अ, लाइन दीजिए, जनरल लाइन दीजिए एंड वहाँ पे लाइन देने के लिए जो मज़ा है ना, लाइन दे के खड़े होके पूजा देने का, वो, वो वीआईपी लाइन में नहीं मिलेगा। तो आप चाहो तो यहाँ पे लाइन दे के आप पूजा दे सकते हो। आप अगर आप चाहो तो वीआईपी लाइन में रुक के पूजा देना चाहते हो तो वो भी आप दे सकते हो। तो ये गया पूजा देने का तरीका। तो अगर आप उसी दिन वहाँ पे रुकना चाहते हो फिर से, तो शाम को मतलब दोपहर तक पूजा कंप्लीट हो जाएगा, खाना खा के थोड़ा रेस्ट करके अब शाम को आसपास जो साइट सीन है ना वो कर सकते हो। यहाँ पे एक साईं मंदिर है, बहुत अच्छा प्लेस है, आपको जरूर विजिट करना चाहिए। एंड उसके साथ साथ आप वो Rampurhat जंक्शन के पास ही एक पार्क है, वेल डेकोरेटेड पार्क, आप वहाँ पे जाके भी कुछ टाइम बिता सकते हो। तो उसके अगले दिन या उसी दिन सेम डे अगर आपका रात में कोई ट्रेन है तो आप वहाँ से ट्रेन पकड़ के सीधा अपना अपना घर जा सकते हो। देखिए यहाँ पे बहुत सारा बजट नहीं चाहिए, अल्प बजट में, मतलब सबसे कम बजट में अगर कहीं भी कहीं पे घूमना चाहते हो तो वो tarapith mandir सबसे अच्छा प्लेस है। एंड यहाँ पे, अ, hotel cost, transportation cost and जो खाना खाने के लिए कॉस्ट, ये सब कुछ, सब कुछ लिमिटेड है, मतलब बहुत ज़्यादा कोई खर्चा नहीं है यहाँ पे। तो ये गया tarapith mandir घूमने के लिए सबसे आसान तरीका एंड सबसे डिटेल्स तरीका। तो लगता है आप लोगों को कुछ इन्फॉर्मेशन दे पाया हूँ tarapith घूमने के लिए। अगर किसी के मन में कोई क्वेश्चन है, किसी भी ने कुछ भी जानना चाहते हो tarapith mandir के बारे में, तो आप नीचे कमेंट सेक्शन में कमेंट कर सकते हो, मैं आपको आपका कमेंट का रिप्लाई ज़रूर दे दूंगा। तो अभी आज के लिए इतना ही, मिलते हैं अगले वीडियो में एंड टाटा बाय बाय।